हेलो एवरीवन वेलकूम अगें टू लन्वर देतीवन तो आपको पता है आपका रिजल्ट आ चुका है दुबारा से मैं आप लोगों को बधाई दूगी जिन बच्चों का दो गुना में सेलेक्शन हुआ है और अब जो है वो डिवी में सामिल होने के लिए अपने जो डॉ लगाया है तो उनको फायदा भी हुआ है तो ऐसे पाँको जिस से कई बच्चे तो दो thunder में शामिल हो गए और ऐसे में नुकसान भी हुआ है और फायदा भी maximum बच्चों का फायदा ही हुआ है पांच कोशन को डिलीट करने में क्योंकि जब तुरूटी पाई गई है तो उनको शामिल जो है किसी ने नहीं किया होगा ठीक है तो यहां पर कौन-कौन से प्रस्ण जो है डिलीट हुए है वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगे और आप लोग जो है उन कोशन को देखकर भी यह आप पता लगाएंगे कि हाँ हमने जो है इस कोशन को नहीं किया छोड़ दिया या हमने पहले ही मान लिया था कि यह तो डिलीट होंगे तो इसमें देखियेगा सबसे पहले GK करंट अफियर म में 113 question 113 question जो है delete हुआ है general science में जो delete question है 96 है और वहीं IT में 2 question delete हुए है 149 और 150 ठीक है तो ये तो संख्या है तो यहाँ पर देखिए English का जो question है 113 ये वाला question जो board ने इसमें गलती उनको मिली है authentic proof जब दिखाया गया तो इसको उन्होंने delete कर दिया है तो इस question पर जो है किन को फायदा हुआ है बिल्कुल बताएं ये देखिए IT का question है जब आप excel file को word document में insert करते हैं तो data होते हैं तो इसको भी board ने गलत माना है ऐसे बालक जो अनसोचे जाती अनसोचे जन जाती या तो समाजिक section पिछले वर्क से संबंदित है उन्हें परिवासित किया गया है तो इस question को भी board ने delete मान लिया है जीके का है ये पुस्त खाले को digital डूप में रखना तो IT का ये question भी delete हो गया है यानि 149 और 150 question delete हुआ next देखिए यहां पर निमनलकित मैसे किसका उपयोग अपचयो पचय अनुमापन में प्रात्मिक मानक की रूप में किया जा सकता है तो इसको भी delete कर दिया गया है तो आप जो है बताईएगा कि इन question को आपने छोड़ दिया था बिल्कुल आप लोगों के लिए important रहता है क्योंकि मैं कभी भी ऐसे वीडियो नहीं बनाती हूं जो कि आपका time बरबात करे ठीक है तो कई बच्चे जो है वो बोलते है मैं अपनी जो है इस विशाय पर अपनी राय दे देखिए आप लोग बढ़ने वाले बच्चे हैं ठी पढ़ाई को छोड़कर बाकी सबी चीज़ें जो है यूटूब पर सर्च करते हैं देखते हैं ठीक है उनको हमेशा चाहिए होता है रीड से संबंदित कोई न्यूज हो लेकिन पढ़ाई ना हो क्योंकि मैंने देखा है कि पढ़ाई वाले जितने भी वीडियो हैं उन पर बच्चे जो है वो कम ही दिहान लगाते हैं कम पढ़ते हैं ऐसा हो जाता है जब तक रिजल्ट नहीं आता है हमारे सामने तब तक हमारा पढ़ाई करने का मन भी नहीं लगता है क्योंकि कई बच्चे को लगता है पता नहीं हमारे सेलेक्शन शायद हो सकता है तो हम क्यों प इसमें गलती बच्चों की नहीं होती है, तो यहाँ पर मैं आप लोगों के सामने ऐसे वीडियो विलकुल भी नहीं लेकर आती हूँ जिससे कि कुछ भी फायदा ना हो क्योंकि मुझे चाहिए कि बच्चों को जादा से जादा भला हो जादा से जादा बच्चे सीखें ऐसी चीज़ें जो है YouTube पर डालनी चाहिए लेकिन क्या होता है कि जो student है वो खुद भी ऐसी news पर ही जादा ध्यान देते हैं ठीक है जिसमें ऐसी न्यूज जो आपकी किसी काम की नहीं होगी ऐसी न्यूज को वो हमेशा देखते हैं रीट से संबंदित कट आफ के इतने वीडियो जो है यूटूब पर डाले गए हैं कि हर किसी को देखते हैं और फिर क्या होता है कुछ बच्छे परेशान हो जाते हैं जिनके मार्क्स अच्छे होते हैं वो खुस होते हैं देखकर मैंने आपको पहले ही वताया था कि authentic जब cut off आएगी वो बिल्कुल आपके favor में ही आएगी ऐसे ही level 2 की जो है उसमें भी आपको बिल्कुल परेशान होने की जुरुत नहीं है कि कितनी आएगी तो जिन बच्छो उने जो है ध्यान नहीं दिया है या फिर परिस्टियां ऐसी बन जाती है कि कुछ नहीं हो पाता है तो ऐसी condition में जो है वो आप लोग जो next विकैंसी आ रही है बहुत सारी विकैंसी आएगी तो उसमें जो है वो आप लोग जरूर वहाँ पर आप लोगों का selection होगा ही मेहनत कभी भी खराब नहीं जाती है ठीक है अब कई बच्चों को ऐसा लगता है कि हमने तो माना था कि हमारा जो है selection इस साल हो ही जाता इसके बाद तो हम पढ़ेंगे ही नहीं तो मैंने आपको बताया आपका उदेश्य ये नहीं है आपका उदेश्य जो है वो पढ़ना और पढ पढ़ना और पढ़ना है जो से आपका पीछा नहीं छूट सकता है यदि आप वास्तम में अच्छे student है अच्छे teacher है ठीक है तो बिलकुल दिमाग से ये चीज तो आप लोग बिलकुल आउट कर दें चाहे कितना भी busy person हो कितना भी परेशान हो books ऐसी होती है कि हर परेशानी से बाहर निकाल देती हैं तो इनको ही अपना दोस्त मने और आपको जीवन भर जो है इनके साथ ही रहना है इनके साथ ही चलना है ठीक है तो जैसे ही level 2 की आएगी result आएगा cut off आएगी तो हम उस पर भी चर्चा करेंगे कौन-कौन से प्रश्णों जो है delete हुए हैं और कितने बच्चों को जो है उससे फायदा हुआ है तो आप सभी लोग जो है इस चीज़ को समझ के रखेंगे कि हमने जो भी प्रूफ दिया है बोर्ड को तो बोर्ड ने उस प्रश्णों को delete किया है या नहीं किया है यदि आपने authentic प्रमान दिया है तो बिलकुल उस प्रश्णों क इसको delete करना ही होगा ठीक है मैंने ही जो है student के नाम पर यानि एक student उसको आपत्ती लगानी थी लेकिन क्या होता है केवल student ही लगा सकता है आपत्ती ठीक है उसी का roll number जो है use होता है तो इसलिए मेरे द्वारा भी जो है वो 6 प्रश्णों पर आपत्ती लगाई गई अब लीटर करता है तो मिलेंगे थैंक यू